नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष, हाजीपुर के सांसद मोदी के हनुमान Chirag Paswan आज महामहिम राष्ट्रपति Draupadi Murmu से मिलने पहुंचे और इसकी तस्वीर उन्होंने कुछ ही देर पहले सोशल मीडिया एक्स पर साझा की है। अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर उन्होंने एक तस्वीर डाली है जिसमें वो राष्ट्रपति से मुलाकात कर रहे हैं, बुके दे रहे हैं और इससे कुछ ही देर पहले उन्होंने उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankad से भी मुलाकात की है। तो Chirag Paswan जब से सांसद बने हैं और उसके बाद से मंत्रालय उन्हें मिला है, फूड प्रोसेसिंग का मंत्रालय, तब से वो चर्चा में बने हुए हैं, सुर्खियों में बने हुए हैं और एक देखा जाए तो युवा सांसद हैं, दिखने में भी काफ़ी अच्छे हैं, तो एक तरीके से जो है काफ़ी लोकप्रिय हो गए हैं, देश के नेशनल क्रश हो गए हैं वो Chirag Paswan. और कुछ भी अगर वो तस्वीर ही पोस्ट कर देते हैं या कुछ भी एक लाइन ही वो लिख देते हैं तो वो वायरल हो जाता है। तो ऐसे में राष्ट्रपति से उनकी मुलाकात और फिर उससे पहले Jagdeep Dhankad जो कि उपराष्ट्रपति हैं उनसे उन्होंने मुलाकात की है, एक शिष्टाचार भेंट उन्होंने इसे बताया है। सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट करके उन्होंने जानकारी दी है। राष्ट्रपति Draupadi Murmu से मुलाकात की और उससे पहले Jagdeep Dhankad से उन्होंने मुलाकात की थी, जिसकी भी तस्वीर उन्होंने साझा की थी सोशल मीडिया पर और उन्होंने लिखा था कि माननीय उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankad से शिष्टाचार भेंट उन्होंने की है। और Chirag Paswan को लेकर लगातार सुर्खियां बन रही है और Chirag Paswan जैसा कि मीडिया में उनको लेकर कहा जाता है मोदी के हनुमान हैं और इस बार उन्होंने साबित भी किया है। जिस तरीके से पांच सीट उन्हें एनडीए गठबंधन के तहत मिली, बीजेपी ने उन्हें पांच सीटों पर चुनाव लड़ने का टिकट दिया कि आप पांच सीटों पर लड़िए और पांच के पांचों सीट Chirag Paswan की पार्टी ने जीत कर मोदी के खाते में डाल दी और पांचों सांसद उनके जीते हैं। चिराग तो खुद हाजीपुर से इस बार लड़े थे, जमुई से वो पिछली बार लड़े थे, जीते थे, लेकिन इस बार हाजीपुर नाक की लड़ाई हो गई थी। हाजीपुर अपने चाचा पशुपति पारस के ही खिलाफ हो गए थे, काफ़ी बयानबाजी भी हुई और अंत में Chirag Paswan की जीत हुई। पांच सीट उन्हें मिली, उसके अलावा हाजीपुर सीट भी उन्हें मिली। एक तरीके से रामविलास पासवान की पार्टी उन्होंने ले ली, उनका मंत्रालय भी ले लिया। और कुछ ही दिन पहले आपने देखा था कि बंगला जो पार्टी कार्यालय था जिसमें पशुपति पारस अपनी पार्टी को चला रहे थे, वो उसका भी आवंटन रद्द हो गया, वो भी एक तरीके से चिराग ने उनसे छीन लिया। तो Chirag Paswan सुर्खियों में हैं और इस वक्त सितारे उनके काफ़ी बुलंद हैं, कुछ भी कर रहे हैं वो वायरल हो रहा है, लोग उनके बारे में जानना चाह रहे हैं। खास करके ये भी चर्चा हो रही है कि अब चिराग पासवान की शादी होगी, शादी किससे होगी, तरह तरह के नाम भी सामने आ रहे हैं। लेकिन चिराग पासवान इस पर कुछ उन्होंने नहीं कहा है। उन्होंने जब मंत्रालय उन्होंने उन्हें मिला था तब भी उन्होंने बयान दिया था कि पिता का सपना पूरा हुआ है, पिता के विरासत को वो आगे बढ़ाएंगे। मोदी का उन्होंने धन्यवाद किया था। तो आने वाले विधानसभा चुनाव में उनकी भूमिका काफ़ी अहम रहने वाली है, क्योंकि पिछले विधानसभा चुनाव में क्या कुछ हुआ था वो आपको पता ही है, किस तरीके से चिराग पासवान का इस्तेमाल कर बीजेपी ने नीतीश कुमार को कमज़ोर किया था। लेकिन इस बार शायद ही ऐसा हो, अगर नीतीश पाला बदल लेते हैं तब अलग बात है, लेकिन अभी तो साथ में ही हैं और काफ़ी अच्छी केमिस्ट्री भी देखी गई चिराग पासवान और नीतीश कुमार की, काफ़ी गर्मजोशी दिखी। मुलाकात चिराग पासवान ने की थी और उसकी तस्वीरें भी वायरल हुई थी और स्टेज पर भी, और जब संसदीय दल की बैठक हो रही थी दिल्ली में तब भी एक बॉन्डिंग दिखी थी चिराग पासवान और नीतीश कुमार की। दोनों ही पिछड़ों के बड़े नेता माने जाते हैं बिहार में। तो ऐसे में चिराग पासवान के सामने पूरा भविष्य है और ऐसा माना जा रहा है कि पिछड़ों के सबसे बड़े नेता के रूप में वो उभर करके आएंगे। हालांकि यह समय बताएगा कि क्या होगा, लेकिन जिस तरीके से चिराग का कद बढ़ा है, जिस तरीके से उन्होंने पांच सीटों पर जीत दर्ज की है, उससे निश्चित रूप से बिहार की राजनीति और देश की राजनीति में चिराग पासवान का कद बढ़ा है। और फूड प्रोसेसिंग मंत्रालय जो उन्हें मिला है, ये भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि किस तरीके से वो काम करते हैं और बिहार को वो कैसे आगे ले जाते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।